प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala आशा करता हूँ कि इन संदेशों के द्वारा आप आत्मिक आशीष पा रहे हैं। आप सबों की प्रार्थनाओं के लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ। प्रियो, कोई भी मनुष्य संपूर्ण नहीं है। हर किसी में कुछ न कुछ कमी होती है और कुछ न कुछ खूबी भी। हमारी नज़र में कोई कमी बड़ी हो सकती है या माफ़ी के लायक हो सकती है, मगर परमेश्वर क्या सोचता है, मैं सोचता हूँ हमें इसे समझना चाहिए। आज और कल में पतरस के जीवन से इस बात को समझने की कोशिश करेंगे हम। प्रेरित पतरस, शिमोन पतरस, संत पतरस वगैरह के नाम से जाना जाता है ये शख्स। प्रभु यीशु मसीह के चेलों में प्रमुख था ये। कई महत्वपूर्ण परिस्थितियों में यीशु जिन लोगों को साथ रखता है उनमें से एक था पतरस। एक दिन यीशु मसीह ने अपने तीन शिष्यों को रूपांतरित शरीर का दर्शन दिया था, एकांत में एक पहाड़ के ऊपर। वो तीन शिष्य थे पतरस, याकूब और यूहन्ना। जिस दिन प्रभु यीशु मसीह को पकड़वाया गया था उस दिन की घटना है। रोमी सैनिक अपने दल बल के साथ यीशु को गिरफ्तार करने आते हैं। उनके साथ बहुत सारे सैनिक और हथियार थे। ऐसे हालत में पतरस तैश में आकर अपनी तलवार निकालता है और एक आदमी का कान काट डालता है। यीशु उसे डांटते हैं और जिस आदमी की कान काटी जाती है उसे चंगा कर देते हैं। इस घटना में हम जल्दबाजी करने वाले पतरस को देखते हैं। इस जल्दबाजी की हरकत से कुछ हासिल नहीं होता है। इससे परमेश्वर के कार्य में और उसकी पद्धति में बाधा पड़ती है। यीशु को गिरफ्तार किया जाता है और अधिकारियों के समक्ष प्रस्तुत करने के लिए ले जाया जा रहा होता है। पतरस उनके पीछे पीछे दूरी बनाकर चलता है। जिस यीशु के लिए वो अपनी जान देने की बात कर रहा था, उससे वो दूरी बनाकर चल रहा था। कई बार हम भी अपने प्रभु से थोड़ा दूरी बनाकर चलते हैं ताकि लोगों को पता ना चले कि हम मसीही हैं, हम विश्वासी हैं। क्योंकि अगर हम विश्वासी हैं तो हमें कुछ बातों से अलग रहना पड़ेगा। इसलिए हम समाज में बताने से हिचकते हैं कि हम विश्वासी हैं।
पतरस भी हिचक रहा था। लेकिन जब प्रभु यीशु मसीह जी उठते हैं और स्वर्गारोहण से कुछ पहले पतरस से कहते हैं, मेरी भेड़ों को चरा। यूहन्ना अध्याय 21 आयत 15 से 17। बाकी 11 चेलों को छोड़कर यीशु पतरस को चुनते हैं और कलीसिया की स्थापना की ज़िम्मेदारी उसे सौंपते हैं। मत्ती 16:17। क्यों? एक जल्दबाज इंसान को, एक हिचक रखने वाले इंसान को प्रभु यीशु मसीह इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी सौंपते हैं। कुछ एक खूबियाँ थी पतरस में जिसके कारण यीशु ऐसा करते हैं। प्रभु यीशु मसीह के साथ के पतरस के जीवन को देखेंगे तो हम पाएँगे कि पतरस एक मेहनती इंसान था। यीशु मसीह जब उसे अपने पीछे हो लेने के लिए बुलाते हैं, तब वो जाल बना रहा था, अपने काम धंधे में लगा हुआ था। वो आलस करके कहीं बैठा हुआ नहीं था। एक दिन और ऐसा होता है कि प्रभु यीशु मसीह उसके पास होते हैं उसकी नाव पर और उससे बोलते हैं कि गहरे में चल और जाल डाल। पतरस उससे कहता है, प्रभु, हमने रात भर मेहनत की और कुछ नहीं पकड़ा, फिर भी तू कहता है तो मैं तेरे कहने पर जाल डालूँगा। वो मेहनत करने से कतराता नहीं है। रात भर का थका आरा पतरस प्रभु यीशु मसीह के कहने पर फिर से जाल डालने के लिए अपनी नाव चलाने लगता है। प्रभु यीशु मसीह की मौत के बाद जब मरियम आकर कहती है कि यीशु जी उठा है, उसकी कब्र खाली है, पतरस दौड़ कर जाता है और ये सच्चाई को जानने की कोशिश करता है कि वाकई में यीशु ज़िंदा है कि नहीं, वाकई में उसकी लोथ कब्र में है कि नहीं। पतरस जल्दबाज ज़रूर था, पतरस हिचकने वाला और डरपोक था, लेकिन वो मेहनती भी था और सच्चाई को परखने वाला भी था। कल हम पतरस के जीवन पर थोड़ा और मनन करेंगे। आमीन।